परिचय। अरुणा अपने दोस्तों के साथ बाहर खेल रही है। उसे सड़क पर एक ब्लेड पड़ा मिलता है। उसने इसे उठाया और इससे एक पत्ती काटने की कोशिश की। उसे पता चले इससे पहले ही उसकी उंगली कट गई। वह अपनी खून बहती हुई उंगली पकड़कर घर के लिए भागी। उसकी माँ ने घाव साफ़ कर उस पर पट्टी बांधी। प्राथमिक उपचार करने के बाद वह अरुणा को चिकित्सक के पास ले गई। इस पाठ में हम प्राथमिक उपचार के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। आपातकालीन चिकित्सा को परिभाषित करना। निम्नलिखित में प्राथमिक उपचार के चरणों को बताना। जलने में, चोट लगने में, नाक से खून बहने में, सांप और बिच्छू के दंश में, कीड़ों के दंश में, जानवर के काटने में, हड्डी टूटने में, मोच आने में। आपातकालीन चिकित्सा। एक बुज़ुर्ग आदमी पार्क में बैठा हुआ था। अचानक ही उसने अपने सीने के बाएँ हिस्से में तेज दर्द महसूस किया। शायद उसे हृदयाघात हुआ हो। उसे तत्काल चिकित्सा की आवश्यकता है। किसी रोगी को उसके प्राण या किसी स्थायी घाव से बचाने के लिए दी जाने वाली तत्काल चिकित्सा को आपातकालीन चिकित्सा कहते हैं। गंभीर दुर्घटनाएँ, हृदयाघात, दमा का दौरा इत्यादि में आपातकालीन चिकित्सा की आवश्यकता होती है। आइए अब कुछ ऐसे उपचार सीखें जो छोटे घावों की चिकित्सा में काम आ सकते हैं। जलने के लिए प्राथमिक चिकित्सा। जलन, बिजली या रसायन जैसे अत्यधिक गर्म पदार्थ के संपर्क में आने से त्वचा पर होने वाला घाव है। जब एक व्यक्ति जलन से पीड़ित हो तो हमें जलन वाले स्थान पर ठंडा पानी डालना चाहिए या बर्फ़ रखना चाहिए। सूखे कपड़े से साफ़ करना चाहिए। जलन वाले स्थान पर जीवाणुरोधक मलहम लगाना चाहिए। चोट के लिए प्राथमिक चिकित्सा। त्वचा के कट जाने, फट जाने या उसमें छेद हो जाने से होने वाले घाव को चोट कहते हैं। जब चोट से खून निकले तो चोट को साफ़ पानी और साबुन से धोएँ। जीवाणुरोधक मलहम लगाएँ। चोट को पट्टी से ढकें।
नाक से खून बहने पर प्राथमिक उपचार। नाक में स्थित रक्त वाहिकाओं के फट जाने से नाक से खून बहने लगता है। नाक से खून बहने पर हमें व्यक्ति को बैठाकर आगे की तरफ़ झुका देना चाहिए। नाक के नरम हिस्से को अंगूठे और तर्जनी से पकड़कर तब तक बंद रखना चाहिए जब तक खून बहना बंद न हो जाए। सांप या बिच्छू के दंश का प्राथमिक उपचार। सांप या बिच्छू का दंश जानलेवा साबित हो सकता है। सांप या बिच्छू के दंश से जीवन रक्षा के लिए जहर को शरीर के अन्य हिस्सों में फैलने से बचाने के लिए घाव के ठीक ऊपर एक रस्सी या कपड़े का टुकड़ा बांधें। घाव को साबुन और पानी से साफ़ करें। शरीर से जहर निकालने के लिए खून को चूसकर बाहर थूक दें। कीड़ों के दंश का प्राथमिक उपचार। कुछ कीड़ों का दंश घातक हो सकता है। प्रभावित भाग को साबुन और पानी से धोएँ। दर्द से राहत के लिए प्रभावित भाग पर बर्फ़ रखें। खुजली से बचाने के लिए कोई जीवाणुरोधी मलहम लगाएँ। जानवरों के काटने पर प्राथमिक उपचार। कभी-कभी जानवरों का काटना बहुत गंभीर हो सकता है। कुत्ते या बंदर के काटने से रेबीज हो सकता है। किसी जानवर के काटने के बाद हमें साफ़ कपड़े से जानवर की लार को साफ़ करना चाहिए। घाव को साबुन और पानी से अच्छी तरह साफ़ करना चाहिए। घाव पर जीवाणुरोधक मलहम लगाना चाहिए। चिकित्सक की सहायता लेनी चाहिए। हड्डी टूटने पर प्राथमिक उपचार। किसी हड्डी के टूटने को अस्थि भंजन कहते हैं। जब कोई व्यक्ति अस्थि भंजन से पीड़ित हो तो हमें सूजन और दर्द कम करने के लिए हड्डी टूटने वाले स्थान पर बर्फ़ लगाना चाहिए। रोगी को स्थिर रखें और घाव वाले स्थान को खमाची का सहारा देना चाहिए। चिकित्सक से तत्काल संपर्क करना चाहिए। मोच के लिए प्राथमिक चिकित्सा। मोच अस्थिबंधों के संधियों के चारों तरफ़ उनकी क्षमता से ज़्यादा खिंच जाने के कारण होती है। मोच से राहत पाने के लिए हमें दर्द और सूजन में कमी के लिए प्रभावित भाग पर बर्फ़ लगाना चाहिए। सहारे के लिए पट्टी बांधनी चाहिए। घाव वाले भाग को थोड़ी ऊंचाई पर रखना चाहिए।
हमने क्या चर्चा की? किसी रोगी को उसके प्राण या किसी स्थायी घाव से बचाने के लिए दी जाने वाली तत्काल चिकित्सा को आपातकालीन चिकित्सा कहते हैं। बिजली या रसायन जैसे अत्यधिक गर्म पदार्थ के संपर्क में आने से त्वचा पर होने वाला घाव जलन कहलाता है। त्वचा के कट जाने, फट जाने या उसमें छेद हो जाने वाले घाव को चोट कहते हैं। नाक से खून तब बहता है जब नाक में स्थित रक्त वाहिकाएँ फट जाएँ। कीड़ों के दंश से गंभीर एलर्जी अभिक्रिया हो सकती है। अस्थिभंजन अस्थियों में होता है। अस्थिबंधों और रक्तवाहिकाओं के खिंचाव को मोच कहते हैं। छोटे घावों की देखभाल घर पर ही घरेलू उपचारों से की जा सकती है।